जय हिंद pension भोगियो, one rank one pension O R O P two के ऊपर बड़ी जानकारी निकल करके आ चुकी है। आप तमाम जितने भी भूतपूर्व सैनिक हमारे एक्स सर्विसमैन, चाहे सिपाही से लेकर के ऑनरी कैप्टन तक के यहाँ पर कह सकते हैं हमारे रिटायर्ड फौजी भाई है, यहाँ पर एक लंबा चौड़ा इंफॉर्मेशन नोटिस निकल करके आया है। साथ ही साथ यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि जो यहाँ पर हमारे सिपाही लांस नायक नायक हवलदार C H M R H M B H M C Q M H या फिर जेसीओज रैंक है, नायब सूबेदार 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 मेजर, इनके लिए भी कुछ इन्फॉर्मेशन इस डेटा के हवाले से निकल करके आ रही है। और यहाँ पर डिपार्टमेंट ऑफ अकाउंट्स ने जो कहा है इस बार, वो भी बड़ी जानकारी है। सब कुछ मैं आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। उससे पहले सभी pension धारक, पूर्व सैनिकों, pension भोगियों को राम राम। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, नीचे एक सब्सक्राइब का बटन है, उसके बगल में एक छोटी घंटी है, सब्सक्राइब करते ही घंटी को दबाइएगा, ऑल का बटन को टीप लीजिएगा, ताकि आने वाले समय में आपको ARREAR, वेलफेयर जैसी तमाम न्यूज अपने मोबाइल पर मिल सके। चलिए हम न्यूज की ओर बढ़ते हैं, सब कुछ जानते हैं विस्तार से। तो देखिए यहाँ पर सिर्फ OROP जो मिल रहा है वो यहाँ पर काफी नहीं है, इसलिए यहाँ पर जो है इस बार जो लंगड़ी OROP मिली है उसके खिलाफ एक बड़ा आंदोलन होने वाला, और एक नहीं बल्कि पांच छह ऐसे पॉइंट है जो बहुत सारे हमारे ORs और JCOs को पता ही नहीं है कि उनको कैसे वंचित रखा जा रहा है। ये सारे पॉइंट सुन लीजिए, क्योंकि आपको आगे चल करके ये काम आएगा और आप अपने हक के लिए अपना जो आपका पैसा है वो आपको पूरा का पूरा मिल पाएगा। देखिए 20 तारीख से यहाँ पर 20 फरवरी से एक बड़ा धरना प्रदर्शन होने वाला है, जिसके अंदर जो टॉपिक्स है, अगर मैं आपको बताऊं क्या-क्या कारण है जिसके कारण धरना हो रहा है, तो मेन यहाँ पर OROP जो 2 का रिवीजन हुआ है वही है, लेकिन उसके अलावे भी बहुत सारे जो पेंशनर्स है उनको वंचित रखा गया। पॉइंट नंबर 1 में कहा गया कि जो OROP है वो सिपाही से लेके ऑनरी कैप्टन और जो इक्विवेलेंट रैंक है उनको 3 विंग्स में यहाँ पर जो है कह सकते हैं अलग-अलग है, और उनको पेड किया जा रहा है लेस अमाउंट, जो कि उन्हें मिलना चाहिए था ज़्यादा, बट उन्हें कम दिया जा रहा है, इसके लिए धरना हो रहा है। आप भी इसमें हिस्सा ले सकते हैं। दूसरा जो पॉइंट है यहाँ पर इक्वल एमएसपी सर्विस, यानी एमएसपी जो है यहाँ पर वो यहाँ पर इक्वल नहीं मिल रही है, जिसके कारण यहाँ पर इसमें इस धरना को यहाँ पर किया जा रहा है। और यहाँ पर तीसरा जो पॉइंट है वो है इक्वल डिसेबिलिटी pension, जिसके यहाँ पर जिसके कारण ह्यूज गैप देखा जा रहा है pension के अंदर, और ये भी जो है मुद्दा यहाँ पर कह सकते हैं पूरा का पूरा उठाया जा रहा है। और साथ ही साथ यहाँ पर चौथा पॉइंट जो है ग्रेड पे के ऊपर है और ये देख सकते हैं ये भी सूबेदार से लेकर के सिपाही तक जो है हमारे सभी रैंक के लिए उठाया जाएगा। साथ ही साथ जो प्री मेच्योर रिटायरमेंट लिए है या फिर जो सुपर एनुएशन हुआ है, वॉलेंट्री रिटायरमेंट है, उसके बीच में क्या अंतर है, ये सब के ऊपर भी यहाँ पर जो है कह सकते हैं जो मुद्दा है वो यहाँ पर उठाया जाने वाला है इस आंदोलन में। अगर आप भी हिस्सा बनना चाहते हैं तो 20 जनवरी 20 फरवरी को आप भी पहुंच सकते हैं, धरना प्रदर्शन का हिस्सा बन सकते हैं। तो क्या आपको लगता है कि जितने भी पॉइंट्स यहाँ पर मैंने बताए वो बिल्कुल सही थे या फिर नहीं, नीचे कमेंट जरूर से करें। जय हिंद।